नमस्कार, DAILY NEWS झारखंड में स्वागत है आपका। मैं हूं इम्तियाज अंसारी, प्रस्तुत है समाचार।
बिहार पंचायत चुनाव को देखते हुए श्रीनगर घाट पर प्रशासन द्वारा यात्रियों की सघन जांच अभियान शुरू। कांडी प्रखंड से हमारे संवाददाता विकास कुमार सिंह की रिपोर्ट। कांडी:उपायुक्त राजेश कुमार पाठक व एसपी अंजनी कुमार झा के निर्देश पर हरिहरपुर ओपी प्रभारी शौकत खान ने कांडी प्रखंड से सटे सीमावर्ती क्षेत्रों में बिहार पंचायत चुनाव के मद्देनजर सोनतटीय सीमावर्ती क्षेत्र के श्रीनगर घाट बैरिकेड लगाकर सुरक्षा का चौक चौबंद व्यवस्था कर पुलिस को तैनात किया गया। वहीं बिहार से झारखंड आने वाले लोगों पर प्रशासन की पैनी नजर रखी जा रही है। यात्रियों के साथ लाए गए सामग्री, बैग, थैला व अन्य सामग्री की सघन तलाशी जांच पुलिस द्वारा की जा रही है। हरिहरपुर पुलिस आने वाले यात्रियों से उनके नाम, पता, आधार कार्ड जांच कर जाने की अनुमति दे रही है। गौरतलब है कि झारखंड के सीमावर्ती इलाकों में बिहार के पंचायत चुनाव 29 सितंबर को है, जिसमें गढ़वा जिला के कांडी प्रखंड के सीमावर्ती क्षेत्रों से सटे रोहतास जिला में चुनाव होना है। इसको लेकर झारखंड और बिहार राज्य के प्रशासन संयुक्त रूप से सीमा पर आने जाने वाले गतिविधियों पर नजर रख रही है। विशेष तौर पर हरिहरपुर ओपी पुलिस प्रशासन की भूमिका इस दौरान बढ़ गई है। इसको लेकर बिहार झारखंड के सीमा पर पुलिस बल की तैनाती कर दी गई है। बताते चले कि कांडी प्रखंड से लगे बिहार राज्य के जाने के लिए सड़क मार्ग नहीं होने के कारण लोगों को आना जाना नाव के सहारे होता है, जिस कारण नाव घाट पर प्रशासन की चौकसी रहती है। इसके पूर्व में भी शनिवार को भी कांडी थाना प्रभारी नीतीश कुमार ने सघन जांच अभियान चलाया था। कांडी थाना प्रभारी नीतीश कुमार और हरिहरपुर ओपी प्रभारी शौकत खान ने नाविकों को विशेष दिशा निर्देश दिया कि रात्रि में नाव संचालित न करें। हरिहरपुर पुलिस सोन तटीय सीमावर्ती इलाकों में लगातार गश्ती कर रही है।